तो दोस्तों आज का वीडियो एक यूनिक टॉपिक पर है, क्योंकि इस टॉपिक पर पूरा डिटेल वीडियो यूट्यूब पर अभी तक शायद किसी ने भी अपलोड नहीं किया है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको यह बताने वाले हैं कि cooler motor को wanding करने के बाद या cooler motor का रिपेयर करने के बाद Coil को किस तरह से धागे से बांधा जाता है और कौन से धागे का यूज़ किया जाता है, पूरी डिटेल में आपको बताने वाले हैं। तो चलो तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों इस टॉपिक पर वीडियो बनाने का हमारा मकसद ये है कि हमने इस टॉपिक पर YouTube पर सर्च किया, मगर कोई भी ऐसा वीडियो नहीं मिला जिस वीडियो में बताया गया हो कि Coil को किस तरह से बांधा जाता है और कौन सा धागे का यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों इसलिए हम इस वीडियो को बना रहे हैं ताकि कई लोगों को जो इसके बारे में पता नहीं है या सही तरीका मालूम नहीं उसे मालूम चल जाए। तो दोस्तों बात करते हैं Coil को wanding करने के बाद या रिपेयर किस धागा जाता है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आपको कॉटन का धागे यूज़ करना पड़ता है Coil को बांधने के लिए। तो चलिए हम आपको यहाँ पर दिखा देते हैं कि किस तरह से कौन से धागे का यहाँ पर यूज़ किया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह कॉटन का धागा है और इस तरह से आपको धागे का यूज़ करना पड़ता है Coil को बांधने के लिए, wanding के बाद या रिपेयर करने के बाद, ठीक है। और आपको इस तरह से सुई का यूज़ करना पड़ता है इतने साइज़ का, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से बांधा जाता है। तो दोस्तों ये जो Coil होता है उसको wanding करने के बाद या रिपेयर करने के बाद उसे बांधने से पहले आपको कुछ काम और करना पड़ता है। तो आपको इस तरह से कॉपर का या एल्युमिनियम का तार ले लेना है, Coil का तार ही लेना है कोई पुराने Coil से, और आपको पहले सेट करना पड़ता है। जैसे कि आपको इसमें तीन वायर दिख रहा है, इसमें का एक कॉमन है, एक रनिंग स्टार्टिंग है, और किसी motor में चार वायर होते हैं। तो आपको इस से पहले उसे सेट करना पड़ता है, सिलाई करने से पहले सेट करना पड़ता है इस तरह से। आप जिस साइड इसको ले जाना चाहते हैं, इसके यहाँ पर हम तीनों वायर को एक समान यहाँ पर सेट करेंगे और धागे से इस तरह से पहले थोड़ा बांध कर यहाँ पर पहले इसको स्थायी रूप से सेट करेंगे ताकि हमें इसको सिलाई करने में बहुत ही आसानी हो। तो इस तरह से आपको पहले तार की मदद से सेट करना पड़ता है। और इसके बाद दोस्तों ये जो धागे हैं ना, उसे आपको सुई में आपको लगा लेना होता है, इस तरह से फंसा लेना होता है। जितना लंबा आप रखना चाहते हैं धागे को आप जितना खींच सकते हैं। तो आपको सिलाई कैसे करना है, जैसे कि आप देख सकते हैं प्रत्येक Coil के बीच में यहाँ पर स्लॉट में आपको एक, एक होल देखने को मिलता है, गैप देखने को मिलता है। उसी गैप में आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक करके आपको फंसाना पड़ता है। तो यहाँ पर आपको पहले धागे को इस तरह से कुछ इस तरह से फंसा लेना है, जैसे कि आप देख पाएँ, ठीक है। और उसके बाद आपको क्या करना है, अगले स्लॉट के जो गैप है उसको उस गैप के तरफ से आपको सुई को अंदर घुसाना इस तरह से, और सुई को धागे के अंदर इस तरह से फंसाते हुए पहले अपने ओर खींचना है, अपने ओर खींचना है, और जिस साइड ले जाना चाहते हैं उस साइड आपको डायरेक्शन में मोड़ देना है। उसके फिर आपको अगले स्लॉट में जो गैप है उसमें आपको सुई घुसाना है और इस तरह से धागे को अंदर करते हुए अपनी ओर खींचना है हल्की सी, और आगे की ओर इस तरह से मुंह कर देना है, ठीक है। तो इस तरह से आपको इसका सिलाई करना पड़ता है। और दोस्तों सबसे मेन काम यहाँ पर यही करना पड़ता है कि जैसे कि यहाँ पर से वायर निकलता है यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको तीन से चार बार टाके लगाना पड़ता है, आपको यह बात याद रखना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर जो वायर है वह cooler ज्वाइंट हुआ है, यहाँ से वायर बाहर निकलेगा तो यहाँ पर आपको कम से कम तीन से चार बार यहाँ पर टाके लगाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर मजबूती रखना ज़रूरी होता है। तो इस तरह से हमने यहाँ पर तीन से चार टाके यहाँ पर लगा दिए हैं। अब दोस्तों इसके बाद आपको क्या करना है, ये, ये जो Coil है उसका काम पूरा हो चुका है, अगले Coil में हमें जाना है, ठीक है। अगले Coil का सिलाई करना है तो आपको अगले Coil का जो फर्स्ट स्लॉट है उसमें होल में आपको इस तरह से पहले फंसाना है और सुई को घुसाकर धागे को अंदर रखते हुए अपनी ओर खींचना है और आगे की ओर ले जाना है, जिस साइड आप ले जा रहे हैं उस साइड, ठीक है। और यहाँ पर धागे ख़त्म हो जाता है तो आपको क्या करना है, इससे थोड़ा सा टुकड़ा छोड़कर कट कर लेना है और नए धागे फंसाकर यहाँ पर किसी भी तरह से आप ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर एक बात और ध्यान दें दोस्तों, जैसे कि एक Coil का आ, सिलाई पूरा हो जाता है तो आपको दो Coil के बीच में जो गैप होता है यहाँ पर, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर आपको सिलाई नहीं करना है यहाँ पर, क्योंकि एक Coil का तार दूसरे Coil में गया होता है तो यहाँ पर आपको सिलाई का धागे नहीं फंसाना, ठीक है। यहाँ पर तार टूट सकता है, आपको एक Coil से अगले Coil के जो फर्स्ट स्लॉट है वहाँ पर डायरेक्ट ले जाना है, ठीक है। तो इस तरह से आपको सावधानी से, और ये जो दोस्तों तरीका है वह सबसे सही तरीका है Coil को सिलाई करने का, ठीक है। तो इसी तरह से जैसे कि इसका जो चौथा Coil है उसको भी हमने यहाँ पर सिलाई कर दिया और इसका आखिरी छोर आ चुका है। तो यहाँ पर लास्ट में आपको टाके लगाकर इस धागे को कट कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर टाके लगा लेते हैं और इस धागे को कट कर लेते हैं। तो इस तरह से दोस्तों फाइनली हमारा जो Coil का सिलाई है, जो बांधने का काम है वह पूरा हो चुका है। दोस्तों इसी प्रकार से धागे से सिलाई किया जाता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको इस video में कुछ नया चीज़ें सीखने को ज़रूर मिला होगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।